अगर आप लोग ड्रिप लगवाने जा रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसका कारण ये है कि ड्रिप जो आपका रहेगा उसको मल्टीपर्पज़ होना चाहिए। साथ में जो आपका ड्रिप का सिंचाई है, इन केस अगर आप लोग ड्रिप से सिंचाई नहीं करना चाहते हैं, फ्लड में भी भरपूर सहयोग कर सके और आप लोगों को एक्स्ट्रा लपेटा पाइप या नाली या मेड़ बनाने की आवश्यकता नहीं रहेगी। तो यह वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसको देखते हैं तो जो आपने ड्रिप का सेटअप है हमारी तरीके से बना करके आप भी एक अच्छा सा सेटअप ड्रिप का कर सकते हैं। तो आइए हम यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को दिखाते हैं कि जो ड्रिप सिस्टम होता है उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं इस तरफ से ये वाला जो हम पाइप लगाए हुए हैं, ये ये जैसे पानी पीने के लिए है, क्योंकि यहाँ पर जब आता है तो यहाँ पर जो खाद है, कीटनाशक दवाएं इत्यादि मिला दी जाती हैं। तो अगर हमको शुद्ध पानी लेना होता है तो हम यहाँ से इसको स्टार्ट करके ले लेते हैं और ये पानी सीधा आगे फिल्टर में चला जाता है। जब भी हमको खाद देनी होती है तो हम यहाँ पर ड्रम में घोल देते हैं जो घुलनशील खाद होती है, और उसके बाद वेंचुरी चला देते हैं तो वेंचुरी अच्छे से काम करके खेतों तक पहुंचाती है। तो वेंचुरी में जिस हिसाब से मोटर का आपका प्रेशर होता है उसी हिसाब से यहाँ पर प्रेशर सेट किया जाता है और उसके बाद यहाँ पर जो खाद है ये उठ करके आगे जाना शुरू हो जाती है। कई जगहों पे आप देखे होंगे कि एक फिल्टर के अलावा और फिल्टर लगे होते हैं, लेकिन हम आप लोगों को बताते चलें कि हमारे यहाँ का जो बोरवेल है इसमें एकदम जो बालू होता है ना के बराबर है। इसकी वजह से हम लोग यहाँ पर सैंड फिल्टर का प्रयोग नहीं किए हुए हैं। एक ये जो नॉर्मल फिल्टर आप लोगों को दिखाई दे रहा है, सिर्फ यही नॉर्मल फिल्टर का प्रयोग किया गया है। इसको भी कभी कभी सिर्फ साफ करना होता है, इनकेस अगर जाम हो रहा है, कोई ऐसा फर्टिलाइजर दे दिए जो जा कर के यहाँ पर फंस गया। अब ये वाला जो वॉल्व देख रहे हैं इसके ज़रिए भी आप यहाँ से पानी निकाल सकते हैं। इन केस अगर आप लोग चाहें तो इसमें एक फ्यूज आता है जो लगाया जाता है। जैसे जब आपकी ड्रिप चल रही है, अगर कोई वाल्व नहीं खुला है तो इन केस ये वाला जो है ये फट जाएगा, जिसकी वजह से जो आपका ये पाइप होता है ये सुरक्षित पड़ा रहेगा। अब यहाँ पर इतना सिस्टम हो गया है। कई बार ऐसा होता है ड्रिप के अंदर जो ये फिल्टर लगे हैं तो यहाँ पर बालू वगैरह आ जाता है, तो ये वाला जो वाल्व दिया गया है इसके ज़रिए हम ऑन कर देते हैं और यहाँ से जो बालू वगैरह होती है यह निकल जाती है। लेकिन यहाँ पर बालू तो आता नहीं है, जिसकी वजह से इस पानी को हम जब भी हमें स्प्रे करना होता है तो इस पानी को हम यहाँ पर प्रयोग कर लेते हैं। इसके लिए हम एक पाइप भी लगा दिए हैं। अब अगर आगे बढ़ें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे आस पड़ोस के जो किसान भाई हैं तो उनको सिंचाई करनी होती है, तो यहाँ पर एक हम एल्बो लगा दिए हैं और यहाँ पर इसको निकाल दिए हैं। यहाँ पर लपेटा पाइप लगा करके हम बाहर की तरफ जो पानी है इसको लेकर के जा सकते हैं। बाकी इस तरफ जो अंदर पाइप है यह गई हुई है। आप लोगों को बताते चले कि ये जब हम सेटअप कर रहे थे तब की भी वीडियो आप लोगों के लिए दिए हुए हैं, और जब ये कंप्लीट हो गया है पूरी तरीके से तो किस तरीके से काम कर रहा है यह भी हम यहाँ पर आप लोगों को बता रहे हैं, ताकि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाए।
अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि एक टी हम यहाँ पर लगाए हुए हैं, जिसकी वजह से जो हमें नाली बनानी होती है या लपेटा पाइप प्रयोग करना होता है तो ये प्रयोग नहीं करना पड़ता है। जस्ट यहाँ से इसका जो वाल्व है इसको हम खोल देते हैं। खोल देने के बाद ये जो पानी है यहाँ पर जाने लगता है, तो इस तरफ की क्यारी की सिंचाई हो जाती है, इस तरफ की क्यारी की सिंचाई हो जाती है। एक तरफ का ये हो गया और ये जो वो निकला है दूसरी तरफ जाने के लिए, तो दूसरी तरफ भी सेम इसी तरीके से हम सिंचाई कर सकते हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पर इस वाल्व को लगाया गया है। आगे आइए हम आप लोगों को सिस्टम बताते हैं। अब तक आप लोग देख रहे थे इस तरफ से जो हमारी मेन लाइन है आई हुई है और फिर यहाँ से जो है खेत का हमारा मध्य यही है, तो यहाँ से इस तरफ भी चली गई है और बाएं तरफ भी चली गई है। तो ये जो है यहाँ पर मेन लाइन भी है और सब लाइन है। जो मेन लाइन होती है उसमें ये जो ड्रिप के पाइप आपको निकले हुए दिखाई दे रहे हैं यह नहीं रहते हैं, जो सब लाइन रहती है उसी में इसका कनेक्शन दिया जाता है। तो जैसा कि हम आगे वहाँ पर आप लोगों को दिखाए हैं, सेम उसी तरीके से यहाँ पर जो हमारी मेन लाइन है, मेन लाइन में भी हम यहाँ पर इसको ऐसे ही सेट कर दिए हैं, जिसकी वजह से जैसे हम जब धान या गेहूं की खेती करेंगे या गन्ना की खेती करेंगे, हमें लगेगा कि इसमें फ्लड इरिगेशन की ज़रूरत है, या केले की खेती किए हैं तो कभी लू चलेगा तो हमें लगेगा फ्लड इरिगेशन करना है, तो हम ये जो ढक्कन लगा हुआ है इसे खोल देंगे तो इस तरफ का हो जाएगा, इस तरफ का ढक्कन खोल देंगे तो इस तरफ का हो जाएगा। अगर हमें ज़रूरत पड़ी कि हमें इसमें लपेटा पाइप लगाना है तो लपेटा पाइप बांध करके पानी को इधर उधर भी कर सकते हैं। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि हमको नाली और मेड़ बनाने की आवश्यकता होती है, यह बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। अब आप लोग ये देख रहे हैं यहाँ पर जो वाल्व है ये लगा हुआ है और ये जो लगा है यह आपका कनेक्ट होता है मेन लाइन से सब लाइन में। जब इसको हम ऑन करते हैं तो यहाँ से इस क्षेत्र में पानी जाना शुरू कर देता है और जब हम इसको ऑन करेंगे तो ये जो पाइप है इस पानी इस तरफ जाना शुरू कर देता है। एक बार हम खोल के आप लोगों को दिखा रहे हैं। अब आप लोग देख रहे हैं कि इस तरफ यहाँ पर जाना पानी शुरू कर दिया है, लेकिन अभी इस तरफ हम जो सेटअप है इसको नहीं लगाए हुए हैं, इसी तरफ सेटअप लगा हुआ है। तो सेम इसी तरीके से हम आगे भी आप लोगों को दिखा रहे हैं। जैसे यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि जो ड्रिप की पाइप निकलती है लेटरल वाली, वो दो तरीके से निकली हुई है। एक तो इस तरफ जाने के लिए निकली है और एक इस तरफ जाने के लिए निकली है। तो यहाँ पर जो जॉइंटर दिया गया है, जॉइंटर पर एक आता है घुमा करके बंद करने वाला। इन केस जैसे हमें सिर्फ इधर की सिंचाई करनी है तो हम इधर की सिंचाई कर सकते हैं, या इस तरीके की तरफ की सिंचाई करनी है तो जो यहाँ पर जॉइंटर की जगह पे एक टोटी जैसा होता है वो लगा दिया जाता है। तो वो अभी हम लगाने वाले हैं, अभी फ़िलहाल के लिए नहीं लगाए हैं। तो अभी ये जब बंद है तो इसको आप इस तरीके से भी बंद कर सकते हैं। लेकिन जब आपकी फसल इधर भी लगी होती है तो बार बार इसको खोलने निकालने पे जो ये पाइप होती है यह हल्की हो जाती है, जिसकी वजह से प्रेशर पड़ने पे ये फेंक देता है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। हम अपने खेत को कई भागों में डिवाइड किए हुए हैं, तो डिवाइड करने से ऐसा होता है कि जो हमारी नाली और मेड़ बनाने की आवश्यकता होती है यह पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। तभी जब हम आप लोगों को एक वाल्व आगे दिखाए हैं तो वहाँ से जो वाल्व है हमारा इस तरफ तक हमारी सिंचाई होती है। और यहाँ पर ये आप लोग देख रहे हैं ये फ्लश वाल्व है। जब भी हमारे पाइप में कचरा वगैरह जमा हो जाता है तो उसको साफ करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इस फ्लश वाल्व को खोल करके जो पाइप में जमे हुए कचड़े होते हैं यह साफ हो जाते हैं। अब यहाँ से डिवाइड हो जाता है जो हमारी लेटरल पाइप है। अभी इस तरफ का हम ऑन किए हुए हैं तो इस तरफ जो हमारी सिंचाई है यह हो रही है और इस तरफ सिंचाई नहीं हो रही है। अब हम आप लोगों को बताते चले कि यहाँ पर जो हम लेटरल पाइप लगाए हुए हैं यह सभी पाइपें दो दो फीट पे लगी हुई हैं। तो जैसे हमारे केले की फसल छः फीट पे है तो जो दो लाइन सीधी पड़ेगी उसका कनेक्शन हम यहाँ पर करते हैं, बाकी को यहाँ पर बंद रख देते हैं। अब इनकेस हमें ज़रूरत हुआ कि हम इसमें कोई और भी फसल लगाए हैं तो उसके ज़रिए फिर हम और भी जो दो दो फीट पे बचे हुए हैं उनको भी खोल देते हैं और उनको भी फैला देते हैं। तो चाहे आपको धनिया, पालक, मूली, सोआ, मेथी और पत्ता गोभी, फूल गोभी, कोई भी फसल लगानी हो तो सभी फसलों में आपकी जो इनलाइन ड्रिप है यह अच्छी तरीके से काम करती है और यही सेटअप रहना चाहिए। जैसा कि हम आप लोगों को बता रहे थे, खेतों को हम कई भागों में डिवाइड किए हुए हैं। तो यहाँ पर भी आप लोग देखिए टी लगा हुआ है। जिस तरीके से ये टी हमारी लगी हुई है इसी तरीके से हम आठ टी लगाए हुए हैं जो कि हमारे खेत को सोलह भागों में विभाजित कर देती है और हमारा जो टोटल एरिया बनता है यह है छः एकड़ का। तो इससे हमारा जो खेत होता है छोटे छोटे गांठों में परिवर्तित हो जाता है। तो मेड़ हो या नाली हो ये हमें कम बनानी पड़ती है और जो हमारी फसल है इसको हम बेहतर सिंचाई का एक रूप दे सकते हैं। और ये हो जाता है हमारा मल्टीपर्पज़ सिंचाई सिस्टम जो कि हर फसल के लिए है, चाहे वह फ्लड से होती हो या ड्रिप से होती हो। तो अगर आप लोग ड्रिप लगवाने जा रहे हैं तो इन सब चीज़ों का भी ध्यान रख सकते हैं। तो ड्रिप पे अगर आप लोगों को और भी कोई वीडियो चाहिए तो उसके लिए कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। ड्रिप पे हम एक ऐसा रिसर्च कर रहे हैं जिसकी वजह से जो हमारी सामान्य खाद होती है वही हम प्रयोग करने वाले हैं अपने ड्रिप में, पर उसका हम प्रयोग किस तरीके से करेंगे कि जो किसान की जो लागत है, देखिए अभी अगर आप घुलनशील खाद खरीदने जाइए तो आपको बहुत ज़्यादा महंगी मिलती है। तो हम जो परंपरागत खाद डी ए पी, यूरिया और सल्फर हमारा है या पोटास है, एस एस पी है, सबको हम इसी में प्रयोग करने वाले हैं। उसके लिए रिसर्च चल रहा है, जल्द ही वह फाइनल हो जाएगा और उसके बाद जब पूरी तरीके से सक्सेस होगा तब आप लोगों को बताएंगे कि आप लोग भी अब इसको कर सकते हैं और पूरी तरीके से सक्सेस है। ऐसी बेहतरीन वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आप लोग भी खेती बाड़ी से संबंधित जुड़ी सही सटीक और व्यवहारिक जानकारी समय समय पर पाते रहें। बाकी हम मिलते हैं आप लोगों से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान जय किसान।